Hello students, myself Dr. Ashish SHRIVASTAVA. आज का जो हमारा टॉपिक होगा वो FERTILIZATION है और FERTILIZATION की प्रोसेस को हमने बहुत सिंपली जब डिफाइन किया है, जब आपको HUMAN REPRODUCTION में पढ़ा रहा था तो मैंने कहा कि sperm जो है वो ओवम को फर्टिलाइज करता है। अब FERTILIZATION की प्रोसेस में स्पेशली sperm का जो हैप्लॉइड न्यूक्लियस होता है वो ओवम के हैप्लॉइड न्यूक्लियस के साथ फ्यूजन कर लेता है, यानी कि एक diploid zygote का फॉर्मेशन हो जाता है। लेकिन ये प्रोसेस इतनी सिंपल नहीं है जितना सिंपल हम इसको जनरली डिफाइन करते हैं। FERTILIZATION की प्रोसेस को एक प्रॉपर सीक्वेंस में पढ़ने के लिए इस लेक्चर में मैंने फ्लो डायग्राम के थ्रू आपको इस प्रोसेस को समझाने की कोशिश की है। आप केवल इतना कीजिए कि मेरे लेक्चर को बहुत केयरफुली सुनिए। आप लेक्चर को देखने के साथ साथ लेक्चर नोट्स प्रिपेयर कीजिए जो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। एंड FERTILIZATION की प्रोसेस आपको बहुत ही कंसेप्ट क्लियर वे में समझ में आ सके, इसलिए मैंने बहुत सारे डायग्राम्स और एनिमेशंस भी इस लेक्चर में ले रखे हैं। तो आपका काम केवल क्या है, आपको ये लेक्चर बहुत केयरफुली सुनना है, आपको अपने लेक्चर नोट्स प्रिपेयर करने हैं लेक्चर को देखते देखते, और साथ में आपको अगर किसी भी टाइप का कोई डाउट होता है तो वैसे डाउट नहीं आएँगे क्योंकि मैंने ऐसे सभी एनिमेशंस इस लेक्चर में ले रखे हैं जो आपके जो भी डाउट्स होते हैं उनको बहुत ही प्रॉपर वे में क्लियर कर सकें, डाउट्स आपके सॉल्व होते जाएँ। इसलिए स्लाइड जैसे जैसे मैं आगे बढ़ाता जाऊंगा आप देखेंगे कि आपको सब कुछ कंसेप्ट जो हैं वो एकदम क्लियर होते जाएंगे। तो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। आज के लेक्चर को स्टार्ट करने से पहले एक इंपॉर्टेंट चीज़ कि आप मेरे चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो इसको सबसे पहले आप सब्सक्राइब कीजिए। आपको मेरा वीडियो अगर पसंद आता है तो आप इसको लाइक करना मत भूलें। और ऐसे ही आगे भी मैं आपको Biology के बहुत सारे इंपॉर्टेंट जो लेक्चर्स हैं, टॉपिक्स टॉपिक्स पर जो लेक्चर्स हैं वो प्रोवाइड करता रहूँगा और आपकी Biology को बहुत आसान बनाने की कोशिश करूँगा। तो हम स्टार्ट करते हैं अपना आज का टॉपिक जिसका नाम है FERTILIZATION। तो बच्चों, सबसे पहले FERTILIZATION को जब हम पढ़ना स्टार्ट करते हैं तो मैं अपने इस लेक्चर में आपको एक एक सेंटेंस को बहुत प्रॉपर वे में आपके सामने रखूंगा, उसको समझाऊंगा, उससे रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट डायग्राम्स होना चाहिए वो भी आपको बताऊंगा। आपका काम केवल ध्यान से सुनने का है। तो सबसे पहले तो आप एक वर्ड का मीनिंग जान लीजिए, इनसेमिनेशन। जब भी हम FERTILIZATION को एनसीईआरटी से पढ़ते हैं तो एक वर्ड आता है इनसेमिनेशन। इनसेमिनेशन का मतलब क्या होता है तो मैं आपको समझा देता हूं कि ड्यूरिंग द कॉपुलेशन या क्वाइटस यानी कि मैटिंग के दौरान सीमेन जो मेल की एक्सटर्नल जेनिटेलिया से रिलीज होता है वो सीमेन फीमेल के वेजाइना में या उसके रिप्रोडक्टिव ट्रैक में इंजेक्टेड करने की प्रोसेस जो है, that process is called insemination. तो इनसेमिनेशन का मतलब बहुत सिंपल होता है, ड्यूरिंग द क्वाइटस या कॉपुलेशन या मैटिंग, संभोग के दौरान मेल के पेनिस से रिलीज होने वाला सीमेन का फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक या वजाइना में इंजेक्ट होने की जो प्रोसेस है उसको हम इनसेमिनेशन कह सकते हैं। जनरली इनसेमिनेशन कई बार आर्टिफिशियल भी हो सकता है और नेचुरल भी हो सकता है।
तो नेचुरल इंसेमिनेशन तो हम सभी समझ सकते हैं कि जब फीमेल और मेल क्वाइटस करते हैं या कॉपुलेशन करते हैं तो उस दौरान मेल के एक्सटर्नल जेनिटेलिया या पेनिस से रिलीज होने वाला सीमेन फीमेल के वेजाइनल ट्रैक में जब इजेक्ट होता है तो वो नेचुरल इंसेमिनेशन है। लेकिन समटाइम ऐसा देखने को मिलता है कि आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन भी कंडक्टेड किया जाता है डॉक्टर्स के थ्रू या मेडिकल प्रैक्टिशनर्स के थ्रू। तो आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन से हमारा क्या मतलब होता है और इस कंडीशन को हम कब यूज करते हैं ये भी हम यहाँ पर जान लेते हैं। तो देखिए, अगर मान लीजिए कि किसी भी कपल्स में इनफर्टिलिटी की प्रॉब्लम है या मान लीजिए कि इंसेमिनेशन की नेचुरल प्रोसेस से proper amount of sperm female reproductive tract में नहीं पहुंच पाते हैं, तो उस कंडीशंस में डॉक्टर्स ऐसे इनफर्टाइल कपल को असिस्टेड रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजी के तहत एक ऐसी प्रोसीजर रिकमेंडेड करते हैं जिसका नाम है आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन। और ये नेचुरल इंसेमिनेशन की तरह ही है, बस इसमें अंतर क्या है कि सबसे पहले मेल से sperm का कलेक्शन कर लिया जाता है, यानी मेल के सीमेन को या sperm को कलेक्ट कर लिया जाता है। देन लेबोरेटरी प्रोसेसिंग की जाती है ताकि वाइबिलिटी ऑफ sperm को मेंटेन किया जा सके, और उसके बाद एक इंजेक्शन के थ्रू फीमेल के यूट्रस में या वेजाइना में हम सीमेन को इंजेक्टेड कर देते हैं। देख सकते हैं आप इस डायग्राम में। तो इस पूरी प्रोसेस को हम लोग आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन कहते हैं। लेकिन हम जो टॉपिक आज का स्टडी कर रहे हैं फर्टिलाइजेशन, उसमें आपकी एनसीईआरटी ने आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन की बात नहीं कही है, बल्कि नेचुरल इंसेमिनेशन की बात कही है। और नेचुरल इंसेमिनेशन का मीनिंग हम समझ चुके हैं, ड्यूरिंग द कॉपुलेशन और coitus semen is released by the penis into the vagina of female called insemination. चलिए आगे बढ़ते हैं। अब कुछ इंपॉर्टेंट कंसेप्ट्स हैं जो एनसीईआरटी में जब आप फर्टिलाइजेशन टॉपिक को पढ़ते हैं तो आपको देखने को मिलते हैं। देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं, सबसे पहली इंपॉर्टेंट चीज यह है कि ह्यूमन sperm जो है वो ह्यूमन sperm यानी कि मेल sperm, क्योंकि ह्यूमन में sperm का फॉर्मेशन कौन करते हैं भाई, तो मेल करते हैं। तो जो मेल sperm है वो मेल के जेनाइटल डक्ट में या रिप्रोडक्टिव ट्रैक में, मेल के जेनाइटल डक्ट में या रिप्रोडक्टिव ट्रैक में, लाइक एपिडिडाइमिस की बात हो रही हो या फिर सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स की बात हो रही हो या इजाकुलेटरी डक्ट की बात हो रही हो, कहीं भी जो भी मेल का जेनाइटल डक्ट है वहां पर आप देख सकते हैं जो मेल sperm है वो कई हफ्ते तक अपने आप को जिंदा बनाकर रख सकते हैं, यानी कि male sperm can live for many week in male genital duct. लेकिन अगर एक बार, अगर एक बार सीमेन के फॉर्म में sperm को इजाकुलेटेड कर दिया जाए, यानी कि अगर सीमेन को मेल अपने एक्सटर्नल जेनिटेलिया से रिलीज कर देता है, तब उस कंडीशन में sperm की जो लाइफ होती है, यानी कि वो कितने समय तक जिंदा रह सकते हैं, तो मैक्सिमम तो नहीं कहूँगा मैं क्योंकि एनसीईआरटी का डेटा है तो हमें याद रखना होगा, ना मैक्सिमम ना मिनिमम, इसको हम एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग याद रखें 24 से 48 आवर्स। वैसे कई आपको रेफरेंस बुक में 3 टू 5 डेज भी देखने को मिल जाएगा, लेकिन हमें एनसीईआरटी फॉलो करना बहुत ज़रूरी है। तो sperm को अगर सीमेन के फॉर्म में एक मेल इजाकुलेट कर देता है तो उनकी जो लाइफ होती है वो मैक्सिमम तो नहीं कहूंगा, लेकिन एनसीईआरटी के अकॉर्डिंगली बात याद रखिए आप 24 से 48 आवर्स, यानी कि sperm एक बार अगर आउटसाइड द बॉडी निकल जाए, मेल की बॉडी के बाहर चले जाएं in the form of semen, तो वो 24 से 48 घंटे तक जिंदा रह सकते हैं। आपको हमेशा याद रखना है sperm move in liquid medium secreted by female genital tract at speed 1.5 to 3.0 millimetre per minute. इसका मतलब क्या हुआ कि लगभग 30 मिनट का टाइम लग सकता है sperm को FERTILIZATION साइट तक पहुंचने के लिए, यानी एम्पुलरी रीजन तक पहुंचने के लिए, क्योंकि sperm की स्पीड का जिक्र यहां पर किया गया है। जैसे ही sperm को फीमेल जेनाइटल ट्रैक में इजाकुलेट कर दिया जाता है तो फीमेल में जो लिक्विड मीडियम होता है, जो फीमेल जेनाइटल ट्रैक में लिक्विड सीक्रीशंस होते हैं, वहां पर sperm के जो गति करने की दर है, मूव करने की जो स्पीड है वो है 1.5 से 3, यानी कि 1.5 से 3.0 मिलीमीटर पर मिनट। आपको बता दूं कि sperm के मूवमेंट में कुछ इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाले सबस्टेंस हैं, जैसे कि प्रोस्टाग्लैंडिन्स। प्रोस्टाग्लैंडिन्स ऑफ सीमेन, जो कि सीमेन में प्रेजेंट होता है, वो हेल्प करता है sperm की या स्पर्मेटोजोआ की उसके मूवमेंट में। और आपको याद रखना है कि सी ए प्लस प्लस जब फीमेल के रिप्रोडक्टिव ट्रैक में स्पर्मेटोजोआ जाते हैं तो वहां पर वो कुछ कैपेबिलिटीज को एक्वायर करते हैं, जो मैं अपने आगे के स्लाइड्स में आपको बताऊंगा, कैपेसिटेशन। तो फिलहाल आप इतना समझ लीजिए कि प्रोस्टाग्लैंडिन्स का और सी ए प्लस प्लस का sperm की मोटाइलिटी या मूवमेंट में इन फीमेल जेनिटल ट्रैक्ट काफी एसेंशियल रोल है। Entry of C A plus plus, sperm जब कैपेसिटेशन को डेवलप करते हैं, जो मैं आगे बताऊंगा, तो C A plus plus sperm cells के अंदर जो है वो मूव करते हैं, जिससे कि sperm का जो टेल है, यानी कि उसका फ्लैजिला पार्ट जो है, वहां पर आप देखेंगे विप्लास मूवमेंट होता है, यानी कि sperm जो है वो काफी तेजी से मूव कर सकते हैं, विप्लास मूवमेंट कर सकते हैं। देखिए इस डायग्राम में आपको sperm के विप्लास मूवमेंट दिखाए गए हैं। तो इस तरीके से चाबुक की तरह मूवमेंट, विप्लाश का मतलब होता है चाबुक की तरह या हंटर की तरह मूवमेंट। तो sperm का जो टेल है वो विप्लास मूवमेंट करता है, जिससे कि sperm जो है वो फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक में मैं कह सकता हूं 1.5 से 3.0 एम एम पर मिनट की दर से मूव कर सकते हैं। और अप्रॉक्सीमेट 30 मिनट में sperm चाहे अगर तो 30 मिनट में जो sperm है, हेल्दी sperm है, मोटाइल sperm है, वो एम्पुला रीजन ऑफ ओविडक्ट तक पहुंच सकते हैं for the fertilization of ovum. तो यहां पर कुछ बेसिक चीजें मैंने आपसे डिस्कस की हैं, हम आगे बढ़ते हैं।
आपको याद रखना है कि जब किसी भी फीमेल में उसकी वजाइना में sperm को इजाकुलेट कर दिया जाता है तो what is the exact path of sperm in female reproductive tract. तो आपको याद रखना है sperm स्विम करते हैं। जैसे sperm को आप फीमेल के वजाइना में एंटर करेंगे, फीमेल की वजाइना से sperm कहाँ पहुंचेंगे? सर्विक्स में। Cervix is the narrow opening of uterus. Cervix से वो पहुंचेंगे यूट्रस में। यूट्रस हम सभी जानते हैं pear, uh, inverted pear shaped structure है। एंड वहां से यूट्रस से वो कहां पहुंचेंगे? Ampulla region. Ampulla is the soil part of the oviduct and middle part of the oviduct. तो ओविडक्ट का एक रीजन होता है, सॉइल रीजन होता है एम्पुला। इसके लिए अगर आपको नहीं है नॉलेज तो आप मेरा एक लेक्चर देखना मत भूले, फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम। वहां पर मैंने फैलोपियन ट्यूब के कंप्लीट स्ट्रक्चर को डिफाइन किया है। तो what is the exact path of sperm in female reproductive tract? तो आप कहेंगे sperm swim through the vagina, cervix, uterus and finally reach the ampulla of the fallopian tube और ओविडक्ट। ठीक है ना, यहां तक की बात हमें समझ में आ रही है। अब हम बात करते हैं the ovum released by the ovary. जैसे कि sperm को इंसेमिनेशन के थ्रू मेल ने फीमेल के वेजाइना में पहुंचाया, वेजाइना से sperm कहां गया? सर्विक्स में गया। सर्विक्स से कहां गया? यूट्रस में गया। यूट्रस से कहां पहुंचा? साइट ऑफ FERTILIZATION यानी एम्पुला। उसी तरह से आप देखेंगे कि ओवम जो है वो ओव्यूलेशन के समय पर ओवरी से रिलीज होता है। ओवरी से ओव्यूलेशन के दौरान ओवम रिलीज होता है। लिटरली वो ओवम डेवलपिंग ओवम होता है, सेकेंडरी oocyte कहा जा सकता है क्योंकि वो मेटाफेज 2 में अरेस्टेड होता है। तो जो ओवम रिलीज होगा from the ovary during the ovulation is also transported to the ampulla where fertilization occurs. तो ओवम भी कहां पहुंच जाएगा? एम्पुलरी रीजन में। तो हम कैसे समझ सकते हैं इस कंसेप्ट को? देखिए इस डायग्राम के थ्रू समझ सकते हैं। ये आपने यहां पर क्या देखा, इस तरीके से ओवम रिलीज हुआ। ये देखिए आप यहां पर ओवम रिलीज होगा एंड ओवम कहां से रिलीज हो रहा है? From the ovary. तो यहां पर इसमें हम देखते हैं ये ओवम रिलीज हुआ ओवरी से और फैलोपियन ट्यूब के एम्पुलरी रीजन में पहुंचा। यहां से आपने क्या देखा, sperm जो है उसने एंटर किया और वो वजाइना सर्विक्स से होता हुआ यूट्रस और यूट्रस से होता हुआ फैलोपियन ट्यूब के कहां पर पहुंच जाता है? एम्पुलरी रीजन में। और यहां पर आप देख सकते हैं, देखिए ये FERTILIZATION का साइट है। तो इस तरीके से साइमल्टेनियसली ओवम रिलीज होगा फ्रॉम द ओवरी और वो भी कहां पहुंचेगा? एम्पुला रीजन में। एंड sperm इंसेमिनेशन के दौरान वजाइना से सर्विक्स से यूट्रस से वो भी कहां पहुंचेंगे? ओविडक्ट के एम्पुलरी रीजन में। And what is the site of fertilization in female? तो आप कहेंगे ओविडक्ट। और एग्जैक्टली आंसर चाहिए मुझे तो आपका आंसर होगा एम्पुला रीजन ऑफ ओविडक्ट। देखिए समटाइम पूछा जाता है कि FERTILIZATION कहां पर होता है और ऐसे ऑप्शंस भी हो सकते हैं कि एम्पुलरी इस्थमस जंक्शन। तो देखिए ये पुरानी एनसीईआरटी में ऐसा दिया गया था, अब ये चीज़ मॉडिफाइड हो चुकी है। अब हमें FERTILIZATION की साइट एम्पुला याद रखना है, लेकिन अगर एम्पुला ऑप्शंस में नहीं है बल्कि एम्पुलरी इस्थमस रीजन है तो एम्पुलरी इस्थमस रीजन को ही आप क्या करेंगे, सिलेक्ट करेंगे। लेकिन अगर एम्पुला ऑप्शन में है तो आपकी प्रायोरिटी किस में होगी, एम्पुला में होगी।
चलिए आगे बढ़ते हैं। अब NEET 2018 में FERTILIZATION से रिलेटेड एक आउट ऑफ सिलेबस क्वेश्चन आया था जो मैं आपसे डिस्कस करना चाहता हूं। मेरा कोई मोटिव यहां पर आउट ऑफ एनसीईआरटी आपको कुछ भी ज़्यादा बताना नहीं है, लेकिन क्योंकि 2018 के NEET में एक क्वेश्चन आया था और उसमें कैपेसिटेशन का डिस्कशन किया गया था, यानी पूछा गया था कि sperm जो है वो कैपेसिटेशन की प्रोसेस को एक्वायर कहां पर करते हैं, तो आंसर था फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक में। अब हमें हमेशा से ये कंफ्यूजन बना रहता है क्योंकि हम ये चीज़ अपने जनरली, अ, लिटरेचर्स में पढ़ते नहीं है कि कैपेसिटेशन क्या है, तो मैं आपको समझा देता हूं कि कैपेसिटेशन का मतलब क्या होता है। जब भी कोई sperm इंसेमिनेशन के दौरान रिलीज होता है फ्रॉम द पेनिस और पहुंचता है इन फीमेल वजाइना या इन फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक, तो sperm को कुछ ऐसी क्षमताएं, कुछ ऐसी एबिलिटी को अपने अंदर एक्वायर करना होता है। यानी sperm को अपने, अपने स्ट्रक्चर में कहा जाए, अपनी मेम्ब्रेन्स के स्ट्रक्चर में कुछ ऐसी कैपेसिटीज को एक्वायर या डेवलप करना होता है जो उसकी हेल्प कर सकें FERTILIZATION की प्रोसेस में, यानी कि sperm ज़्यादा फ्यूजोजेनिक हो सकें, वो sperm जो है वो egg को फ्यूज करने की एबिलिटी को डेवलप कर सकें। अगर ये एबिलिटी को sperm डेवलप करता है तो उसी प्रोसेस का नाम है कैपेसिटेशन। लेकिन ये एबिलिटी sperm में डेवलप कहां पर होती है? तब जब वो फीमेल के रिप्रोडक्टिव ट्रैक में पहुंच जाता है। तो capacitation is the process where the spermatozoa acquire the capacity to fertilize the ovum. It occur in female, या कह सकते हैं कि, अ, फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक। तो यहां पर फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक में ये एबिलिटी को एक्वायर किया जाता है, ये आपको याद रखना है। और यहां पर एक छोटा सा स्पेलिंग मिस्टेक है जो मैं करेक्ट कर रहा हूं, दैट इज फीमेल, ठीक है ना। तो फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक, इसमें आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। अब क्योंकि कैपेसिटेशन पर एक बार क्वेश्चन आ चुका है और अब प्रोबेबिलिटी है कि इससे रिगार्डिंग या इससे रिलेटेड कुछ और भी एक क्वेश्चन ऐसा आ सकता है कि भाई आखिर कैपेसिटेशन में होता क्या है, तो कौन सी ऐसी कैपेसिटी है जो एक्वायर करता है sperm फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक में। तो आपको याद रखना है दो इंपॉर्टेंट ऐसी कैपेसिटीज हैं जिनको एक्वायर करता है sperm फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक में। The first is removal of membrane cholesterol, prevent over acrosome. देखिए हम सभी को मालूम है, चाहे दुनिया की कोई भी सेल हो, प्रोकैरियोटिक सेल हो, यूकैरियोटिक सेल हो, उसकी आउटर मोस्ट बाउंड्री को हम क्या बोलते हैं? प्लाज्मा मेम्ब्रेन बोलते हैं। और प्लाज्मा मेम्ब्रेन में जो कंटेंट प्रेजेंट होते हैं वो लिपिड और क्या होते हैं? प्रोटीन होते हैं। तो यहाँ रटने की जरूरत नहीं है, हर प्लाज्मा मेम्ब्रेन बनी हुई है लिपिड और प्रोटीन से। अब जो लिपिड होते हैं प्लाज्मा मेम्ब्रेन में मेनली वो फॉस्फोलिपिड होते हैं जिनको लेसिथिन कहा जाता है। तो कौन से लिपिड्स होते हैं? फॉस्फोलिपिड्स।
और सम अमाउंट ऑफ लिपिड जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन में होता है वो है कोलेस्ट्रॉल। तो हमें कभी भी कंफ्यूज नहीं होना है, कोलेस्ट्रॉल जनरली हर एक प्लाज्मा मेम्ब्रेन में होता है। It provide the stability to plasma membrane. किसी भी प्लाज्मा मेम्ब्रेन में लिपिड के रूप में कोलेस्ट्रॉल का जो महत्व है वो इतना है कि कोलेस्ट्रॉल प्लाज्मा मेम्ब्रेन की स्टेबिलिटी को बनाकर रखता है। ठीक है, अब हम देखेंगे कि sperm की प्लाज्मा मेम्ब्रेन में भी क्या प्रेजेंट होगा, कोलेस्टेरॉल। और कोलेस्टेरॉल को हम चाहते हैं कि वो रिमूव हो जाए, क्योंकि अगर कोलेस्ट्रॉल रिमूव नहीं होगा तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन ऑफ sperm जो है वो स्टेबल बनी रहेगी, और हम उसकी डिसस्टेबिलिटी की कामना कर रहे हैं, क्योंकि sperm में अगर उसकी प्लाज्मा मेम्ब्रेन डिसस्टेबल होगी तो उस कंडीशन में sperm जो है वो ज़्यादा फ्यूजोजेनिक होगा, यानी कि उसमें फ्यूजन की कैपेसिटी जो होगी वो इंक्रीज हो जाएगी। एंड FERTILIZATION के लिए बहुत ज़रूरी है sperm फ्यूजोजेनिक हो, तो that is a very important changes in sperm during the, uh, FERTILIZATION या बिफोर द FERTILIZATION कहा जाए कि sperm की प्लाज्मा मेम्ब्रेन में जो कोलेस्ट्रॉल है उसको रिमूव करना, उसको अलग करना बहुत ज़रूरी है। विशेष तौर पर उस प्लाज्मा मेम्ब्रेन से कोलेस्ट्रॉल को हमें अलग करना है जो एक्रोसोम के ऊपर प्रेजेंट है, क्योंकि फ्यूजन के लिए sperm का हेड पार्ट रिस्पॉन्सिबल है एंड हेड पार्ट में जो न्यूक्लियस होता है फ्यूजन के दौरान वही अटैच होता है ओवम के आउटर एनवेलप से। तो मैं कहूंगा कि एक्रोसोम के जस्ट ऊपर जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है उसमें से कोलेस्टेरॉल का रिमूव होना बहुत ज़रूरी है, ताकि sperm की जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है ओवर द एक्रोसोम वो डिसस्टेबलाइज हो सके और वो ज़्यादा फ्यूजोजेनिक हो सके। उसके बाद आप देखेंगे जैसे ही कोलेस्ट्रॉल रिमूव होता है तो एक और एबिलिटी ज़रूरी है sperm में एक्वायर होना, वो ये है कि अब आराम से सी ए प्लस प्लस जैसे आयंस जो हैं, वाइवेलेंट कैटायंस जो हैं, वो एंटर कर पाएंगे इनसाइड द sperm cytoplasm. आपको बता दूं सी ए प्लस प्लस के साथ H C O three minus जैसे आयंस भी एंटर करते हैं sperm के साइटोप्लाज्म में। और यहाँ पर मेन फंक्शन जो सी ए प्लस प्लस के एंटर होने का है वो ये कि ये sperm के विप्लाश मूवमेंट को, यानी चाबुक की तरह उसके टेल पार्ट के मूवमेंट के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, जिसकी वजह से sperm जो है वो तेजी से मूव कर सकते हैं फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक में अप्रॉक्सीमेट 1.5 टू 3.0 एम एम पर मिनट की दर से। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। तो there are two different changes are involve in capacitation of sperm in female reproductive tract. The first is removal of membrane cholesterol present over acrosome and second entry of C A plus plus into sperm causing rapid whiplash movement of tail part. अब देखिए कैपेसिटेशन पर से इतने ही आपको कंसेप्ट्स या क्वेश्चन याद आ-, रखने चाहिए, क्योंकि इससे ज़्यादा कुछ डिफिकल्ट NEET में आना नहीं है। तो that is not important for NEET, लेकिन फिर भी मैं आपको बता रहा हूं क्योंकि ये हमारे लिए जो है वो इंपॉर्टेंट हो सकता है।
हमें ये अगर जानना है कि कैसे आखिर किसी sperm में एक्रोसोम के ऊपर कोलेस्ट्रॉल जो है उसको रिमूव किया जा सकता है फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक में, तो उसके पीछे की मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या होगी, तो मैं आपको बता देता हूं। आप देखेंगे यहां पर बड़े केयरफुली, आप देखेंगे ये sperm है और sperm के हेड में ये आप देख सकते हो उसकी प्लाज्मा मेम्ब्रेन में येलो कलर से क्या लगे हुए हैं, मेम्ब्रेन कोलेस्ट्रॉल। तो इनको मैं कह देता हूं ये मेम्ब्रेन कोलेस्टेरॉल है, ठीक है ना। और हम चाहते हैं कि जो एक्रोसोम के ऊपर, क्योंकि यहां पर एक्रोसोम होगा, ये यहां पर न्यूक्लियस होगा, यहां पर ये प्रॉक्सिमल सेंट्रियोल होगा और ये डिस्टल सेंट्रियोल होगा। तो हम चाहते हैं कि जो sperm के हेड में एक्रोसोम के ऊपर उसकी प्लाज्मा मेम्ब्रेन में कोलेस्ट्रॉल है उसको रिमूव करना है। तो आपको बता दूं, जैसे ही sperm फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक में जाता है तो फीमेल के रिप्रोडक्टिव ट्रैक में जो सीक्रीशंस होते हैं उनमें एक प्रोटीन प्रेजेंट होता है जिसको हम एल्बुमिन नाम देते हैं। तो दिस इज द एल्बुमिन, इसको यहां पर लिख देते हैं। ये क्या है आपका एल्बुमिन प्रोटीन, और ये कहां प्रेजेंट होगा, फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक में जो सीक्रीशंस होंगे उसमें प्रेजेंट होगा। तो देखिए यहां लिखा हुआ है albumin the major protein present in the female reproductive secretions. तो फीमेल के जो रिप्रोडक्टिव सीक्रीशंस होते हैं, वजाइनल सीक्रीशंस होते हैं, वहां पर आप देखेंगे कि एल्बुमिन प्रोटीन जो है वो प्रेजेंट होगा। अब कंसेप्ट क्या है कि एल्बुमिन प्रोटीन जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है in the structural modification of sperm plasma membrane. और sperm की प्लाज्मा मेम्ब्रेन में क्या हम स्ट्रक्चरल मॉडिफिकेशन एक्सपेक्टेड कर रहे हैं, तो हम एक्सपेक्टेड कर रहे हैं कि भाई जो कोलेस्ट्रॉल है वो रिमूव हो जाए। तो आप देखेंगे इस तरीके से जो फीमेल रिप्रोडक्टिव सीक्रीशन में एल्बुमिन है वो membrane cholesterol over the acrosome को अपने साथ बाइंड करके रिमूव कर देता है। तो देख सकते हैं आप यहाँ पर एक्रोसोम के ऊपर जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन थी वहां पर जितना भी कोलेस्ट्रॉल कंटेंट था उसको एल्बुमिन प्रोटीन ने अपने साथ खींच लिया, बाइंड कर लिया, ठीक है ना। अब इस तरीके से लॉस ऑफ कोलेस्ट्रॉल जब होगा sperm में तो आप देखेंगे उसकी प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो है वो डीस्टेबलाइज हो जाएगी। क्या हो जाएगी? डीस्टेबलाइज हो जाएगी। तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन के डीस्टेबलाइज होने से भाई हमें क्या फायदा होने वाला है? Destabilize the sperm plasma membrane due to loss of cholesterol. अब हम देखेंगे कि जब कोलेस्ट्रॉल जो है उसका फंक्शन क्या है भाई प्लाज्मा मेम्ब्रेन में, तो कोलेस्ट्रॉल का फंक्शन है प्लाज्मा मेम्ब्रेन को स्टेबल बना के रखना। अब कोलेस्ट्रॉल अगर प्लाज्मा मेम्ब्रेन से हट गया, रिमूव हो गया, तो इससे क्या फायदा होगा कि plasma membrane becomes more permeable. Plasma membrane क्या हो जाएगी, और भी ज्यादा परमिएबल हो जाएगी और ये अलाउ करेगी सी ए प्लस प्लस जैसे आयंस के ट्रांसपोर्टेशन के लिए। तो आप देख सकते हैं, देखिए यहां पर ये C A plus plus ions जो है वो sperm के साइटोप्लाज्म में इस तरीके से एंटर कर जाएँगे। और सी ए प्लस प्लस आयंस के साइटोप्लाज्म में एंटर होने की वजह से sperm का जो टेल पार्ट है उसमें रैपिड विप्लाश मूवमेंट होना क्या हो जाएगा, स्टार्ट हो जाएगा। तो ये sperm ने एक एबिलिटी को एक्वायर किया, इससे उसको क्या फायदा हुआ कि अब वो फीमेल के रिप्रोडक्टिव ट्रैक में अपनी टेल पार्ट का विप्लास मूवमेंट करके एक तेज गति से यानी 1.5 टू 3.0 एम एम पर मिनट की रेट से मूवमेंट कर सकता है। आपको बता दूँ सी ए प्लस प्लस के साथ कुछ अमाउंट में H C O three minus जो है वो आयंस भी एंटर होते हैं साइटोप्लाज्म में, और H C O, H C O three minus के एंटर होने की वजह से sperm के साइटोप्लाज्म का जो पीएच है वो इंक्रीज हो जाता है, क्योंकि हम सभी जानते हैं कि H C O three minus ions जो है वो प्रोटॉन को एक्सेप्टेड करेंगे, जिससे कि पीएच जो है वो एसिडिक की जगह अल्कलाइन होगा, यानी कि जो पीएच होगा sperm के अंदर इंट्रा sperm पीएच, कह सकते हैं साइटोप्लाज्मिक पीएच, वो इंक्रीज हो जाएगा। तो ओवरऑल एक sperm को वैसे भी एसिडिक एनवायरनमेंट की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। वो चाहता है कि फीमेल वेजाइनल ट्रैक में या फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक में जो पीएच हो वो अल्कलाइन हो, क्योंकि अल्कलाइन पीएच sperm की हेल्थ के लिए अच्छा है। एसिडिक पीएच अगर होगा तो sperm की वाइबिलिटी पर इसका डायरेक्ट इफेक्ट पड़ सकता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। अब आप देखेंगे कि overall C A plus plus के sperm की सेल के अंदर एंटर होने की वजह से, उसकी मेम्ब्रेन के डिस्टेबलाइज होने की वजह से क्या फ़ायदा होगा कि sperm जो है वो ज़्यादा फ्यूजोजेनिक हो जाएँगे। फ्यूजोजेनिक मतलब उनमें एबिलिटी जो है वो ज़्यादा डेवलप हो जाएगी ओवम को फ्यूज करने की, ठीक है ना। And this quality is essential in the very beginning of the fertilization when acrosomal reaction happen. यानी कि अगर किसी भी sperm को ओवम को फर्टिलाइज करना है और फर्टिलाइज करने के लिए इससे पहले कि sperm के जो एक्रोसोम से रिलीज होने वाले एंजाइम्स हैं वो ओवम के, अ, जोना पेल्यूसिडा को या आउटर मोस्ट एनवेलप को कह सकते हैं फ्यूज करें या उसको, अ, डैमेज करें, तो ये हो उससे पहले बहुत ज़रूरी है कि sperm की जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है उसमें से कोलेस्ट्रॉल जो है वो रिमूव्ड हो जाए और sperm में विप्लास मूवमेंट जो है वो इंक्रीज हो, ताकि sperm एक तो साइट ऑफ FERTILIZATION तक पहुंच सके एंड सेकंड वो ज़्यादा फ्यूजोजेनिक हो सके, ताकि उनके एक्रोसोमल रिएक्शन के दौरान रिलीज होने वाले एंजाइम प्रॉपर वे में ओवम की आउटर एनवेलप को क्या कर सकें, डैमेज कर सकें, जिससे कि sperm का न्यूक्लियस और प्रॉक्सिमल सेंट्रियोल ओवम के साइटोप्लाज्म में पेनिट्रेट हो सके। तो that is very essential concept, आपको हमेशा ये याद रखना है। अब मैं बात करता हूं कि ovum is released in the secondary oocyte stage. हमेशा बच्चों हमें ये कंफ्यूजन होता है, जब भी हम FERTILIZATION की प्रोसेस पढ़ते हैं तब भी ये कंफ्यूजन होता है, जब भी हम ऊजेनेसिस पढ़ते हैं तब भी हमें ये कंफ्यूजन होता है, जब भी हम ओव्यूलेशन पढ़ते हैं तब भी हमें ये कंफ्यूजन होता है। हमारा कंफ्यूजन ये होता है कि अगर जो रिलीज होता है ओवम फ्रॉम द ओवरी, क्या वो full and final mature ovum होता है, क्या हम उसको ऊटिड कह सकते हैं? तो नहीं कह सकते हैं। वो एक्चुअली में जो ओवम रिलीज होता है during the ovulation, that is the developing ovum.
वो एक्चुअली में क्या है, डेवलपिंग ओवम है। एंड डेवलपिंग ओवम का मतलब क्या हुआ, डेवलपिंग ओवम मतलब वो फुली मैच्योर नहीं है, बल्कि वो अभी मियोसिस डिवीजन जो है अपना मियोसिस टू जो डिवीजन है वो कंप्लीट करेगा, अभी उसने कंप्लीट नहीं किया है। तो releasing ovum is the developing ovum जो किस स्टेज में होता है, तो सेकेंडरी oocyte स्टेज में होता है। और अगर मैं देखूं तो उसमें जो मियोसिस टू है क्या वो स्टार्ट हो चुका होता है? डेफिनेटली हो चुका होता है उसके रिलीज होने से पहले, लेकिन वो अरेस्टेड होता है at metaphase two stage of meiosis two. तो मियोसिस टू की मेटाफेज टू में अरेस्टेड होता है डेवलपिंग ओवम जो रिलीज होता है from the ovary during the ovulation. ये आपको कंसेप्ट याद रखना है। तो इस तरीके से एक एनिमेशन यहाँ पर आप देख सकते हैं, मेरे बैक में एक एनिमेशन चल रहा है और इसमें आप देखेंगे कि जो ओवरी है उससे इस तरीके से डेवलपिंग ओवम जो है वो रिलीज होता है। This is the developing ovum, ठीक है ना। और इसको जब ये रिलीज होता है फ्रॉम द ओवरी तो जो फिम्ब्री है that, that are the finger like projection of infundibulum region of oviduct, तो फिम्ब्री जो है वो इस तरीके से उस ओवम को जो रिलीज हुआ है उसको क्या कर लेती हैं, कैप्चर्ड कर लेती हैं। तो आप जो ऊपर फिंगर लाइक प्रोजेक्शन देख रहे हैं वो फिम्ब्री है। फिम्ब्री किसका पार्ट है, इनफंडिबुलम का। इनफंडिबुलम किसका पार्ट है भाई, ओविडक्ट का। तो ओविडक्ट के इनफंडिबुलम पार्ट के फिम्ब्री जो स्ट्रक्चर्स हैं, फिंगर लाइक प्रोजेक्शन, वो रिलीजिंग ओवम को इस तरीके से क्या कर लेते हैं, कैप्चर कर लेते हैं। और इस तरीके से ओवम जो है वो प्रॉक्सिमल ऑस्टियम जो कि एक अपर्चर होता है लोअर एब्डोमिनल कैविटी के डायरेक्शन में ओविडक्ट का, उससे होते हुए वो फैलोपियन ट्यूब में प्रवेश कर जाते हैं, एंटर कर जाते हैं। तो I hope कि आपको इतना अभी तक का जो मैंने कंसेप्ट डिलीवर्ड किया है वो समझ में आ चुका होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट चीज जो आपको याद रखना है वो ये कि ovum reaches ampulla the site of fertilization. तो एक चीज तो कंफर्म हो गई कि एम्पुला वो रीजन है जो साइट ऑफ फर्टिलाइजेशन है, वो ओविडक्ट का सॉइल रीजन है, ठीक है ना। जैसे इन्फंडिबुलम फनल शेप्ड होता है, एम्पुला सॉइल रीजन होता है। और हम बात करें, अ, कि आपका इस्थमस जो है वो पाइप लाइक स्ट्रक्चर होता है। तो ओविडक्ट के तीन डिफरेंट पार्ट को तीनों अलग अलग शेप से हम लोग डिफाइन करते हैं। Ampulla is the soil structure of oviduct. तो site of fertilization ampulla region है। एंड आप देखेंगे जब ओविडक्ट में, ओविडक्ट में फिम्ब्री कैप्चर कर लेती हैं ओवम को, ओविडक्ट में फिम्ब्री ने किसको कैप्चर कर लिया, ओवम को। ओवम कहां से आया, ओवरी से रिलीज हुआ। तो वो कैसे फैलोपियन ट्यूब में एंटर करेगा, एक छेद के थ्रू करेगा, एक अपर्चर के थ्रू करेगा, जिसको हम प्रॉक्सिमल ऑस्टियम कहते हैं। और जैसे ही वो फैलोपियन ट्यूब के अंदर एंटर कर जाएगा तो एम्पुलरी रीजन तक पहुंचने के लिए उस ओवम को मूव करना बहुत जरूरी है। भाई sperm के पास तो फ्लैजिला होती है, तो वो अपनी फ्लैजिला में विप्लाश मूवमेंट करके मूव करता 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 फैलोपियन ट्यूब के एम्पुला रीजन तक पहुँच सकता है फ्रॉम द वेजाइना, लेकिन ओवम के पास कोई फ्लैजिला नहीं होती। ओवम नॉन फ्लैजिलेटेड स्ट्रक्चर्स हैं या सेल्स हैं, इनके पास कोई मोटाइलिटी के लिए फ्लैजिला नहीं है। तो फिर ओवम जो है वो फैलोपियन ट्यूब के इन्फंडिबुलम रीजन से एम्पुला रीजन तक कैसे पहुंचेंगे? तो आंसर होगा आपका ciliary action of ciliated columnar epithelial lining of oviduct और फैलोपियन ट्यूब। तो आपको ये पता होना चाहिए, जब आप एनिमल टिश्यूज पढ़ते हैं, एनिमल टिश्यूज में जब हम एपिथेलियम टिश्यूज पढ़ते हैं, सिंपल एपिथेलियम और कंपाउंड एपिथेलियम, तो सिंपल एपिथेलियम में हम कई अलग-अलग एपिथेलियम सेल्स का नाम देखते हैं, उनके वैरायटीज देखते हैं, जैसे स्क्वामस, कॉलमनर, क्यूबॉइडल। ऐसी ही एक टाइप होता है सीलिएटेड, और सीलिएटेड एपिथेलियम में ऐसी सीलिएटेड सेल्स जो कि कॉलमनर हैं, यानी कि column shade shaped simple epithelial cells जो कि सीलिया रखती हैं, they bear cilia on their surface, उनको हम सीलिएटेड कॉलमनर एपिथेलियल सेल्स कहते हैं। They generally present in fallopian tube, inner lining of fallopian tube made up of ciliated columnar epithelial cell. तो देखिए यहां पर हम इस स्ट्रक्चर में एक एनिमेशन के थ्रू देखेंगे कि किस तरीके से जो ओवम होता है वो फैलोपियन ट्यूब के अंदर, ये कहाँ का सीन आपको दिख रहा है, फैलोपियन ट्यूब के अंदर, तो किस तरीके से फैलोपियन ट्यूब के अंदर ओवम जो है वो अपना मूवमेंट कर रहा है, तो आप देख सकते हैं बहुत इजीली, ठीक है ना। क्यों कर रहा है मूवमेंट? क्योंकि जो इनर लाइनिंग है फैलोपियन ट्यूब की, उस इनर लाइनिंग को बनाने वाली जो एपिथेलियल सेल्स हैं वो कॉलमनर सीलिएटेड है, यानी उनकी सरफेस पर सीलिया प्रेजेंट है। सीलिया क्या होते हैं? तो cilia basically outer projection of plasma membrane होते हैं। यूकैरियोट्स में nine plus two microtubule organisation रखते हैं, जैसा हमने इलेवेंथ क्लास में पढ़ाया, और ये ओवर लाइक मूवमेंट करते हैं, यानी कि ये जब भी मूव होते हैं हमेशा कोऑर्डिनेटेड मैनर में मूव होते हैं। आप देख सकते हैं, देखिए सबका मूवमेंट कोऑर्डिनेटेड मैनर में होता है। एक अगर पीछे जा रहा है तो सभी पीछे जाएंगे, एक आगे जा रहा है तो सभी आगे जाएंगे। और इस तरीके से जब सीलिया मूव करती है तो उसके सराउंडिंग जो फ्लूइड होता है या उसके सराउंडिंग जो इन्वायरमेंट होता है उसमें मूवमेंट होता है। अब इन्वायरमेंट जो सराउंडिंग है वहां पर क्या प्रेजेंट है? ओवम प्रेजेंट है। तो अगर सीलिया मूव करेंगे तो ओवम क्या करेंगे, बाहर की ओर या अंदर की ओर मूव कर सकते हैं, यानी कि सीलिया इस डायरेक्शन में मूव कर रही हैं तो धीरे धीरे ओवम भी जो है वो आपके इन्फंडिबुलम रीजन से कहां पर पहुंच जाएगा, soil part of the fallopian tube या ओविडक्ट जिसको आप कह रहे हैं एम्प्यूला, ठीक है ना। तो I hope कि आपको ये कंसेप्ट बहुत ही इंटरेस्टिंग वे में समझ में आ गया होगा। अगली चीज हम बात करते हैं, fertilization can only occur if the ovum and sperm are transported simultaneously to the ampulla. तो भाइयों ये बहुत जरूरी है, अगर एक फीमेल को प्रेगनेंसी कंसीव करना है तो पहले उसको फर्टिलाइज होना पड़ेगा, और फर्टिलाइजेशन के लिए बहुत ज़रूरी है कि जो एम्पुला रीजन है वहां पर ओवम की भी एंट्री हो और वहाँ पर sperm की भी एंट्री हो। यानी कि आप इसको ऐसे समझें कि दो दोस्त अगर आपस में मिलना चाहते हैं तो उनका मिलन तभी हो पाएगा जब एक दोस्त अपने घर से निकले, दूसरा दोस्त भी अपने घर से निकले और दोनों एक स्पॉट डिसाइडेड करें जहाँ पर दोनों को पहुँचना हो एक प्रॉपर टाइमिंग पर। अगर उनके पास एक घंटे का समय है, यानी आपका दोस्त एक है ए और एक है बी, दोनों के पास एक घंटे का टाइम और उस एक घंटे के अंदर उनको मिलना है, और जबकि उनको मिलने के लिए अपने घर से निकलना पड़ेगा और निकलने के बाद उनको ऐसी कोई लोकेशन डिसाइड करना पड़ेगी जो दोनों दोस्त के घर से कम से कम 20-25 मिनट दूरी पर प्रेजेंट हो, तो वो दोस्त डिसाइड कर लेंगे चलो हम उस दुकान पर मिलते हैं, ठीक है ना। अब उस दुकान पर मिलने की बात फिक्स हो जाती है, एक दोस्त अपने घर से निकलता है, दूसरा दोस्त अपने घर से निकलता है, दोनों 20-25 मिनट के अंदर अंदर उस स्पॉट पर पहुँच जाते हैं। अगर वो पहुँचते हैं तो उनकी मीटिंग हो जाती है। यही कंसेप्ट ओवम और sperm का है। ओवम ओवरी से रिलीज होकर कहाँ जा रहा है, इन्फंडिबुलम में, इन्फंडिबुलम से उसको एम्पुला पहुंचना है। sperm वेजाइना में इंसेमिनेशन के थ्रू पहुंचकर सर्विक्स यूट्रस के थ्रू कहाँ पहुंच रहा है, एम्पुला में। यानी ओवम की एंट्री भी फैलोपियन ट्यूब में हो रही है और sperm की एंट्री भी फैलोपियन ट्यूब में होगी और दोनों को एक ही जगह पर पहुंचना है, वो है एम्पुला। अगर वो साइमल्टेनियसली वहां पर पहुंच जाते हैं तो ही FERTILIZATION की प्रोसेस होती है। अगर एक दोस्त अपने घर से निकल जाए 11 बजे और वो 11:30 बजे उस स्पॉट पर पहुंच जाए जहां उनका मिलना तय हुआ था, अब दूसरा दोस्त है वो सोचे यार हम तो सो लेते हैं यार, वो 4 बजे अपने घर से निकले तो क्या 4 बजे तक दूसरा दोस्त वहां खड़ा रहेगा? नहीं, वो अपने घर वापस चला जाएगा। तो ऐसे में क्या उन दोनों दोस्त की मीटिंग हो सकती है? कभी नहीं हो सकती है। That is the very important concept. This is the reason why not all copulation lead to fertilization and pregnancy. यही कारण है कि हमेशा हर कॉपुलेशन या क्वाइटस या मैटिंग की प्रोसेस करने पर ये ज़रूरी नहीं होता है कि फीमेल में FERTILIZATION हो और वो प्रेग्नेंट हो। इसलिए एक सही समय होता है फीमेल में, एक फर्टिलाइजिंग पीरियड होता है एक फीमेल में, जिस दौरान ही कॉपुलेशन करने पर फीमेल में चांस ऑफ FERTILIZATION बने होते हैं, अदरवाइज FERTILIZATION या प्रेगनेंसी कंसीव नहीं होती है, ठीक है ना। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से ये भी साइमल्टेनियसली यहां से ये ओवम और यहां से sperm दोनों आपस में एक ही जगह पर मिल रहे हैं और जब उनकी आपस में मीटिंग होती है एक प्रॉपर जगह पर तो FERTILIZATION की प्रोसेस हो सकती है। और वो रीजन कौन सा है जहां पर FERTILIZATION हो रहा है, that is the ampullary region. This is the, ये एम्प्यूला है, किसका है भाई, ओविडक्ट का। तो sperm और ओवम दोनों साइमल्टेनियसली जब पहुंचेंगे एम्पुलरी रीजन में तभी ये चांस होंगे कि FERTILIZATION हो, प्रेगनेंसी कंसीव हो, अदरवाइज ऐसा नहीं होगा।
तो अब हम आ चुके हैं अपने आज के टॉपिक के एक नए मोड़ पर। अभी तक आपने FERTILIZATION से रिलेटेड बेसिक कंसेप्ट्स को समझ लिया है, कैपेसिटेशन क्या होता है, sperm कहाँ से कहाँ जाएंगे, ओवम कहाँ से रिलीज होकर कहाँ पहुँचेंगे, साइट ऑफ FERTILIZATION क्या होगी। अब हमें प्रोसेस ऑफ FERTILIZATION को एक प्रॉपर फ्लो चार्ट के माध्यम से पढ़ना है। अब मैं आपको FERTILIZATION की पूरी प्रोसेस समझा रहा हूं एक प्रॉपर सीक्वेंस में, एक प्रॉपर कोऑर्डिनेटेड मैनर में, ताकि आपके अंदर जो भी डाउट्स हैं वो एकदम क्लियर हो सकें, ठीक है ना। तो सबसे पहले हम बात स्टार्ट करते हैं कि during the FERTILIZATION number of sperm adhere to the surface of egg. आप देखेंगे कि sperm तो भाई 200 से 300 मिलियन होते हैं पर इजाकुलेशन। एक बार जब मेल इजाकुलेट करता है इंसेमिनेशन के दौरान तो 200 से 300 मिलियन sperm हो सकते हैं पर इजाकुलेट। पर ओवम रिलीज कितना होता है भाई? ओनली वन ओवम। तो स्वाभाविक है भाई, ओवम एक है, sperm बहुत सारे हैं। तो मान लीजिए ये ओवम है जो रिलीज हुआ, ये एक ओवम है, ठीक है ना। और sperm जो पहुंच रहे हैं FERTILIZATION साइट पर वो कितने हैं? मिलियंस हो सकते हैं। इस तरीके से मिलियंस ऑफ sperm जो है वो ओवम के आउटर सरफेस पर अधेयर हो जाते हैं, यानी कि इस दौड़ में बहुत सारे sperm यहाँ पर शामिल हैं। एक ओवम के साथ चारों तरफ इस तरीके से बहुत सारे मिलियंस ऑफ sperm क्या हो जाते हैं? अधेयर हो जाते हैं। पहली चीज तो इस कंडीशन को हम क्या बोलते हैं? अग्लूटिनेशन, याद रखिए। तो आपसे पूछा जाए एग्लूटिनेशन क्या है, तो आप कहेंगे HUMAN REPRODUCTION में, ठीक है ना। अदरवाइज एंटीजन एंटीबॉडी इंटरेक्शन में भी एग्लूटिनेशन और प्रेसिपिटेशन हम पढ़ते हैं, लेकिन अभी मैं HUMAN REPRODUCTION में बता रहा हूं कि एग्लूटिनेशन ऑफ sperm क्या है। तो आप कहेंगे कि एक ओवम के चारों तरफ बहुत सारे नंबर ऑफ sperm का अधेयर हो जाना एग्लूटिनेशन है। लेकिन आपको हमेशा याद रखना है कि इन हजारों sperm में से केवल एक ही sperm हो सकता है जो फीमेल के ओवम को फर्टिलाइज कर सकता है। कभी 2, 3, 4, 5, 50 sperm फर्टिलाइज नहीं करते हैं। एक ओवम को एक ही sperm फर्टिलाइज करता है, लेकिन इनिशियली sperm अधेयर जो होते हैं outer surface of the ovum पर, वो संख्या में हजारों होते हैं, और that process is called agglutination. अगली चीज आपको याद रखना, the acrosome starts releasing its hydrolytic enzymes और स्पर्म लाइसिन। तो हम सभी जानते हैं कि एक्रोसोम क्या है, तो आप कहेंगे मॉडिफाइड गोल्जी एपरेटस। जब स्पर्मेटिड का ट्रांसफॉर्मेशन जो है, जब स्पर्मेटिड का ट्रांसफॉर्मेशन जो है वो स्पर्मेटोजोआ में होता है, प्रोसेस इज स्पर्मियोजेनेसिस, तो आप देखते हैं कि एक्रोसोम मॉडिफाइड होता है, एक्रोसोम का फॉर्मेशन होता है फ्रॉम गोल्जी एपरेटस। तो गोल्जी का ही मॉडिफिकेशन होता है और बनता है एक्रोसोम, जिसमें बहुत सारे एंजाइम्स होते हैं, हाइड्रोलाइटिक एंजाइम्स होते हैं, जैसे कि हाइलुरोनाइडेज, है ना, एक्रोसिन, इस टाइप से बहुत सारे एंजाइम्स होते हैं जिनको कलेक्टिवली हम स्पर्मलाइजिन कहते हैं, जो मैं अपने प्रीवियस लेक्चर में आपको बता चुका हूं। तो क्या होगा, एक्रोसोम अपने स्पर्म लाइजिन एंजाइम्स को रिलीज करना क्या कर देगा, स्टार्ट कर देगा। तो sperm में से ऐसे एंजाइम रिलीज होने लगेंगे जिनको हम बोलते हैं हाइड्रोलाइटिक एंजाइम या स्पर्मलाइजिन। और ये रिलीज sperm में कौन कर रहा है, उसका एक्रोसोम। अच्छा, एंजाइम इजीली रिलीज होकर बाहर कैसे आ पा रहे हैं, क्योंकि sperm में एक्रोसोम के ऊपर जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है उसमें से कोलेस्ट्रॉल को आपने पहले रिमूव कर दिया ड्यूरिंग द कैपेसिटेशन, ठीक है ना। तो अब बहुत ईजिली जो एंजाइम्स हैं वो क्या कर सकते हैं, बाहर रिलीज हो सकते हैं फ्रॉम द sperm. आगे क्या होगा, जैसे ही कॉन्टैक्ट होगा ऑफ एक्रोसोम, जैसे ही sperm का एक्रोसोम का कॉन्टैक्ट होगा फीमेल के ओवम या ऊसाइट से या डेवलपिंग ऊसाइट से, तो ये स्टिमुलेट करेगा एक आउट ग्रोथ को। यानी कि आप देखेंगे कि ओवम जो है वो ये है, ठीक है ना, ये ओवम के अंदर क्या है, उसका haploid न्यूक्लियस। अब ओवम के ऊपर भी एक दो नहीं बहुत सारी लेयर्स होती हैं, हम सभी जानते हैं। इस तरीके से इसकी विटेलाइन मेम्ब्रेन होती है। विटेलाइन मेम्ब्रेन के अलावा आप देखते हैं जोना पेल्यूसिडा होती है। जोना पेल्यूसिडा के ऊपर भी एक लेयर होती है जिसको हम कोरोना रेडिएटा कहते हैं। तो जनरली sperm जो है वो एंटर करते हैं कोरोना रेडिएटा से अंदर, और इस तरीके से sperm जो है वो एंटर कर जाते हैं, ठीक है ना। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि जैसे ही sperm के एक्रोसोम का कॉन्टैक्ट होता है ऊसाइट के आउटर सरफेस पर, आप देखेंगे एक फर्टिलाइजेशन कोन या कोन ऑफ रिसेप्शन का फॉर्मेशन हो जाता है। यानी जो sperm, अ, कह सकते हैं जो ओवम की जोना पेल्यूसिडा लेयर है वो एक कोन लाइक स्ट्रक्चर का फॉर्मेशन कर लेती है, और इस sperm के अटैचमेंट के लिए जो ओवम की जोना, जोना पेल्यूसिडा पर, अ, कोन लाइक स्ट्रक्चर का फॉर्मेशन हो रहा है, उस कोन को हम लोग फर्टिलाइजेशन कोन कहते हैं। और ये आपको याद रखना है, that is very important, जो मैं आपको काफ़ी डिटेल में आगे बताने वाला हूँ, ठीक है ना। अब क्या होगा, फर्टिलाइजेशन कोन सभी sperm के लिए नहीं बनती, किसी एक sperm जिसका सबसे पहले अटैचमेंट होता है जोना पेलुसिडा के साथ एक्रोसोमल रिएक्शन के दौरान, तो फर्टिलाइजेशन कोन का फॉर्मेशन होता है। और फर्टिलाइजेशन कोन का जब फॉर्मेशन हो जाता है तो आप देखेंगे कि जो मेल का यानी sperm का जो न्यूक्लियस है और प्लस प्रॉक्सिमल सेंट्रियोल, आपको हमेशा ये कंफ्यूजन होगा जब आप एनसीईआरटी को पढ़ेंगे, क्या पूरा sperm ovum को फर्टिलाइज करता है, क्या पूरा का पूरा sperm जो है उसका head part, middle part, tail part, क्या वो पूरा ओवम के साइटोप्लाज्म में चला जाता है?
या फिर केवल sperm का न्यूक्लियस और प्रॉक्सिमल सेंट्रियोल ही ओवम के साइटोप्लाज्म में जाता है। देखिए तो ओवम लिटरली क्या है, ओवम को हम अगर डिफाइन करें तो अभी तो ओवम बना भी नहीं है। ड्यूरिंग द FERTILIZATION जब sperm फर्टिलाइज करता है ओवम को, उस दौरान ही जो डेवलपिंग ओवम या सेकेंडरी oocyte है वो अपना पहली चीज तो मियोसिस टू कंप्लीट करता है, ठीक है ना। एंड आप लिटरली ऊटिड की अगर बात कर रहे हैं, डेवलपिंग ओवम की नहीं, आप ऊटिड यानी मैच्योर ओवम की अगर आप बात कर रहे हैं तो हम ओवम किसे कहेंगे, जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन के सराउंडेड एक सेल है, उसके बाहर कितनी भी लेयर्स हों, भले ही वो अभी ओवम का पार्ट है, लेकिन लिटरली FERTILIZATION के दौरान जो चीजें ओवम के साइटोप्लाज्म तक पहुंचेंगी वही चीजें पार्टिसिपेट करेंगी zygote के फॉर्मेशन में, या कहा जाए जेनेटिक्स में, किसकी, प्रोजेनिस की। तो इंपॉर्टेंट मैटर यह है कि रियली अगर मैं बात करूं तो वैसे तो sperm जो है वो एंटर करता है ओवम में, लेकिन लिटरली साइटोप्लाज्म ऑफ ऊटिड में कौन पेनेट्रेट करता है, तो sperm का केवल न्यूक्लियस और उसका प्रॉक्सिमल सेंट्रियोल। इसके अलावा कभी किसी भी sperm का कोई भी other material like mitochondria, like उसका फ्लैजिला या कोई और पार्ट कभी भी ओवम के साइटोप्लाज्म या ऊटिड के साइटोप्लाज्म में पेनिट्रेट नहीं करता है। That's why कि माइटोकॉन्ड्रिया हमेशा हम सभी को अपनी मदर से मिलती हैं और उसका इनहेरिटेंस भी हम लोग मैटरनल इनहेरिटेंस स्टडी करते हैं। न्यूक्लियर जेनेटिक्स हमें अपने मदर और फादर दोनों से मिलती है, यानी कि सिंगल सेट ऑफ क्रोमोसोम हमने मदर से ऑब्टेन किया है, सिंगल सेट ऑफ क्रोमोसोम हमने अपने फादर से ऑब्टेन किया है, लेकिन माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए हमें केवल हमारी मदर से मिला है। यानी कि इसका मतलब साफ है कि साइटोप्लाज्म जो होगा ओवम का, ऊटिड का, उसमें केवल और केवल प्रॉक्सिमल सेंट्रियोल और न्यूक्लियस ही, हैप्लॉइड न्यूक्लियस ही एंटर करता है। अब हम देखेंगे बाकी जो पार्ट होता है sperm का वो लेफ्ट आउट हो जाता है, यानी कि remaining part of the sperm जो है वो लेफ्ट आउट बाहर ही रह जाता है और enter through zona pellucida and plasma membrane. तो जो न्यूक्लियस और प्रॉक्सिमल सेंट्रियोल है वो किस लेयर के अंदर पहुंचेगा, जोना पेलुसिडा के अंदर, विटिलाइन मेम्ब्रेन के अंदर, यानी कि साइटोप्लाज्म ऑफ ऊटिड। बाकी मटेरियल जो है वो बाहर ही क्या हो जाएगा, लेफ्ट आउट हो जाएगा। अब इस कंसेप्ट को समझने के लिए आपको देखिए यहाँ पर मैंने दो डायग्राम्स ले रखे हैं, आप यहाँ बड़े केयरफुली देखें, इस तरीके से हजारों sperm अटैचमेंट करते हैं ओवम के आउटर सरफेस पर। ये उसकी विटिलाइन मेम्ब्रेन है, यानी रियली अगर मैं बात करूं तो विटिलाइन मेम्ब्रेन के जस्ट नीचे क्या होती है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन, ठीक है ना। और vitelline membrane just outer the plasma membrane जो एक लेयर होती है, मेम्ब्रेनस लेयर होती है, उसको हम विटिलाइन मेम्ब्रेन कहते हैं। तो sperm सबसे पहले ये देख सकते हैं ये कौन सी सरफेस होगी, तो आप कहेंगे कोरोना रेडिएटा। ऑब्वियसली सबसे आउटर मोस्ट सरफेस जो है, लेयर जो है वो कोरोना रेडिएटा है।
तो कोरोना रेडिएटा से बहुत सारे sperm अटैच होते हैं। धीरे धीरे एक sperm जो होगा वो अपने एक्रोसोम के थ्रू क्या करेगा, फ्यूजन करेगा। फ्यूजन करके वो जोना पेल्यूसिडा लेयर को डिफ्यूज कर देगा या डिग्रेड कर देगा। और आप देखेंगे अंदर, अंदर मतलब ये देखिए प्लाज्मा मेम्ब्रेन, लिटरली ओवम की जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है वो ये है। ये एक फर्टिलाइजेशन कोन का फॉर्मेशन करेगी अलॉन्ग विद जोना पेल्यूसिडा, और इस तरीके से इस फर्टिलाइजेशन कोन में sperm का हेड जो है वो पूरी तरह से एम्बेडेड हो जाएगा, अटैच हो जाएगा, और जो sperm है वो अपने न्यूक्लियस को एंड प्रॉक्सिमल सेंट्रियोल को, यानी दो चीजों को, नंबर वन is nucleus जो कि हैप्लॉइड होगा एंड प्रॉक्सिमल सेंट्रियोल, केवल इन दो चीजों को ही वो अपने प्रॉक्सिमल सेंट्रियोल और न्यूक्लियस को ही sperm क्या करेगा, लिटरली ऊटिड के साइटोप्लाज्म में पेनिट्रेट करेगा। तो sperm का होल स्ट्रक्चर भले ही आपको दिखाई दे रहा है कि वो कोरोना रेडिएटा के अंदर या जोना पेलुसिडा के अंदर जाता हुआ दिख रहा है, लेकिन लिटरली जो फर्टिलाइजेशन कोन बनाएगी अंदर plasma membrane along with zona pellucida, उसमें sperm का जो हेड होगा वो केवल अटैच होता है और वो फ्यूज हो जाता है, और वो क्या कर देता है, अपने न्यूक्लियस को और प्रॉक्सिमल सेंट्रियोल को पेनिट्रेट कर देता है इनसाइड द ओवम. तो देखिए नीचे एक एनिमेशन भी चल रहा है, आप बड़े ध्यान से इस एनिमेशन को देखिए, आपका कंसेप्ट क्लियर होगा। आप देख सकते हैं ये बाहर की तरफ जो रेड कलर की मेम्ब्रेन दिखाई जा रही है ये क्या है, ये फालतू मेम्ब्रेन है लाइक जोना पेल्यूसिडा, मतलब फालतू नहीं कहूंगा लेकिन अभी फिलहाल हम इस कंसेप्ट को समझें तो ये जोना पेल्यूसिडा, कोरोना रेडिएटा या विटलाइन मेम्ब्रेन बाहर की मेम्ब्रेन है। लिटरली जो सबसे अंदर आपको एक रेड कलर की लेयर दिख रही है ये वाली, ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, ठीक है ना। तो किस तरीके से एक sperm जो है वो आता है और लिटरली उसका केवल न्यूक्लियस और सेंट्रियोल ही केवल फ्यूज होता है in the cytoplasm of ovum, वो आप देख सकते हैं। बाकी पार्ट ऑफ द sperm क्या हो जाता है, लेफ्ट आउट। तो आप एक बार केयरफुली इस एनिमेशन को देखें, आपको उस कंसेप्ट जो है वो समझ में आ जाएगा। स्टार्टिंग से देखिए, चलिए अब देखिए आप, ये sperm आया, केवल न्यूक्लियस ही sperm का कहा गया और प्रॉक्सिमल सेंट्रियोल साइटोप्लाज्म में ओवम के, बाकी लेफ्ट आउट हो जाता है पार्ट, ठीक है ना। आगे हम बात करते हैं अब क्या होगा, जोना रिएक्शंस। कुछ ऐसी रिएक्शंस होती हैं जोना पेल्यूसिडा में जिनको कलेक्टिवली हम जोना रिएक्शंस कहते हैं, जो आप एमबीबीएस में पढ़ेंगे, फिलहाल आपको इनको जानने की जरूरत नहीं है। जोना रिएक्शंस होती हैं जिनकी वजह से जोना पेल्यूसिडा जो है वो इम्परमिएबल हो जाता है। तो आपको ये आंसर मैं देना चाहूंगा कि हजारों sperm ने एग्लूटिनेट किया था ओवम को, लेकिन वन ऑफ देम, उनमें से कोई एक sperm ही क्यों सक्सेसफुली फर्टिलाइजेशन कर पाया? तो मैं कहूंगा कि एक sperm के लिए जो अभी सबसे पहले जो एक sperm के लिए कोन ऑफ फर्टिलाइजेशन बनता है या कोन ऑफ रिसेप्शन बनता है, आपको बता दूं जैसे ही एक sperm ओवम के साइटोप्लाज्म में अपने न्यूक्लियस और प्रॉक्सिमल सेंट्रियोल को पेनिट्रेट कर देता है, वैसे ही इम्परमिएबल हो जाती है जोना पेल्यूसिडा बाकी के स्पर्म्स के लिए, क्योंकि वो डिस्ट्रॉय कर देती है कोन ऑफ रिसेप्शन को या फर्टिलाइजेशन कोन को, जिसको sperm रिसेप्टर कहा जा सकता है।
तो जैसे ही एक sperm का न्यूक्लियस और सेंट्रियोल एंटर करेगा इनटू साइटोप्लाज्म, आप देखेंगे जोना पेलुसिडा में कुछ केमिकल रिएक्शंस होती हैं जिससे कि जोना पेलुसिडा इम्परमिएबल बन दे, बन जाती है, क्योंकि वो डिस्ट्रॉय कर देती है रिसेप्टर्स को जिससे कि sperm अटैच हो रहे थे, यानी कि FERTILIZATION कोन को। तो ये कंसेप्ट भी आपको यहाँ पर याद रखना है। The entry of sperm, अब जैसे ही आपको याद रखना है sperm की एंट्री होती है, न्यूक्लियस की एंट्री, प्रॉक्सिमल सेंट्रियोल की एंट्री साइटोप्लाज्म में नहीं, बल्कि मैं बात कर रहा हूं जैसे ही sperm की एंट्री ओवम में होती है, यानी ड्यूरिंग the FERTILIZATION, जिस समय sperm जो है वो कोरोना रेडिएटा या जोना पेलुसिडा को क्रॉस कर रहा होता है, आप बोलेंगे वो ड्यूरिंग the FERTILIZATION जो ओवम है वो अपना मियोसिस टू डिवीजन उसी समय क्या कर रहा होता है, कंप्लीट, यानी कि ये साइमल्टेनियस प्रोसेस है। जब sperm ओवम को फर्टिलाइज कर रहा होता है, शुरुआत की स्टेजेस चल रही होती हैं like acrosome reaction, cone of fertilization का बनना, या sperm जो है वो किसी भी तरीके से जोना पेलुसिडा के अंदर sperm लाइजिन एंजाइम्स उसको लाइज करके जैसे अंदर एंटर करता जा रहा है साइमल्टेनियसली, उसी दौरान ड्यूरिंग the FERTILIZATION जो ओवम अभी तक अरेस्टेड था मियोसिस टू की मेटाफेज टू स्टेज में, अब वो जल्दी से अपनी कंप्लीट करेगा एनाफेज टू, टीलोफेज टू और कंप्लीट हो जाएगा मियोसिस टू डिवीजन। और आप देखेंगे दो यहां पर डॉटर सेल्स बनेंगी, एक सेकंड पोलर बॉडी जो कि तुरंत डीजेनरेटेड हो जाएगी और एक बनेगा हैप्लॉइड ओवम ऊटिड। ऊटिड ही लिटरली क्या है, मैच्योर ओवम है। तो ये मैच्योर ओवम जो ऊटिड है एक्चुअली में इसके ही साइटोप्लाज्म में sperm का न्यूक्लियस और प्रॉक्सिमल सेंट्रियोल क्या होगा, पेनिट्रेट। तो ये साइमल्टेनियस प्रोसेस चल रही होती है। जैसे ही ओवम के कोरोना रेडिएटा के साथ अटैचमेंट होगा sperm का, वैसे ही यहाँ पर जो अंदर डेवलपिंग ओवम है वो अपनी मियोसिस टू कंप्लीट करने में लग जाएगा। जैसे sperm FERTILIZATION कोन तक पहुंचेगा वैसे ही मियोसिस टू कंप्लीट हो चुका होगा। जैसे ही मियोसिस टू कंप्लीट होगा ऊटिड के साइटोप्लाज्म में sperm क्या कर देगा, अपने प्रॉक्सिमल सेंट्रियोल और प्रोन्यूक्लियस को पेनिट्रेट कर देगा और FERTILIZATION की प्रोसेस जो है वो सक्सेसफुली कंप्लीट हो जाएगी। तो this is the diagram of NCERT और इस डायग्राम में आपको दिखाया गया ये sperm जैसे कि अटैच होता हुआ आउटर सरफेस पे, this is the corona radiata, cells of corona radiata. जैसे ही sperm कोरोना रेडिएटा के अंदर घुसेंगे, जोना पेलुसिडा को डिसॉल्व करना स्टार्ट करेंगे, this is the zona pellucida. वैसे ही अंदर जो ओवम है वो अपनी मियोसिस टू जो है वो कंप्लीट करने में लग जाएगा। Then after sperm जो है वो फाइनली अपना न्यूक्लियस और प्रॉक्सिमल सेंट्रियोल दो चीजों को ही ओवम के साइटोप्लाज्म में पेनिट्रेट करेगा, एक प्रॉक्सिमल सेंट्रियोल और एक न्यूक्लियस। न्यूक्लियस हैप्लॉइड जब मेल के sperm का ओवम के हैप्लॉइड न्यूक्लियस के साथ फ्यूज करेगा तो एक diploid zygote स्टेज बन जाएगी और इसमें हाफ क्रोमोसोम्स हमने ऑब्टेन किए होंगे from father and half chromosome from mother. तो इस कंडीशन को भी हम समझ लेते हैं। आप देखेंगे मेल के जो gametes होते हैं जिनको हम sperm कहते हैं, वो कैसे होते हैं? हैप्लॉइड, उनमें टोटल 23 क्रोमोसोम होते हैं। अब क्योंकि मेल जो है वो दो डिफरेंट टाइप के गैमीट बना सकता है, क्योंकि मेल हम सभी जानते हैं हेटेरोगैमेटिक होते हैं, हमने सेक्स डिटर्मिनेशन पढ़ा हुआ है जेनेटिक्स में थोड़ा बहुत, तो हम जानते हैं कि वहाँ पर जो मेल के sperm बनते हैं या तो वो 22 प्लस एक्स रखते हैं या वो 22 प्लस वाई रखते हैं, क्योंकि एक मेल की सोमेटिक सेल, सेल जो होती है उनमें 23 पेयर क्रोमोसोम होते हैं और 23 पेयर क्रोमोसोम में से 22 क्रोमोसोम को हम ऑटोसोम्स कहते हैं और 1 पेयर जो होता है उसको हम एलोसोम या सेक्स क्रोमोसोम कहते हैं। तो हम सभी जानते हैं कि हमारे पास टोटल 44 प्लस एक्स वाई कंडीशन होती है, मेल के पास 44 प्लस एक्स वाई कंडीशन होती है। अब जब haploid gametes बनेंगे मेल में मियोसिस के दौरान तो sperm जो होंगे उनमें या तो 22 प्लस एक्स कंडीशन होगी या 22 प्लस वाई कंडीशन होगी, यानी 50% sperm ऐसे होंगे और 50% sperm जो है वो ऐसे होंगे। जिन sperm में सेक्स क्रोमोसोम एक्स होता है वो गाइनोस्पर्म माने जाते हैं और जिन sperm में सेक्स क्रोमोसोम वाई होता है वो एंड्रोस्पर्म माने जाते हैं। एंड क्योंकि दो different variety of sperm male produce कर सकते हैं, that's why they are known as heterogametic. और हेटेरोगैमेटिक कंडीशंस की वजह से ये डिपेंड मेल पर करता है कि जो प्रोजेनी पैदा होगी वो लड़का होगी या लड़की होगी, क्योंकि फीमेल गैमीट यानी कि हम बात करें ऊटिड की, वो haploid होते हैं और उनमें 23 क्रोमोसोम होते हैं जो हमेशा 22 प्लस एक्स ही होंगे, क्योंकि फीमेल के पास उसकी सोमाटिक सेल में 44 प्लस एक्स एक्स कंडीशन प्रेजेंट होती है, क्योंकि फीमेल के पास एलोसोम भी होमोलोगस पेयर होते हैं, जबकि मेल के पास एलोसोम का हेट्रोलोगस पेयर होता है, एक एक्स और एक वाई। मेल के बाद हम बात करें फीमेल तो हमेशा वो होमोगैमेटिक होगी, क्योंकि 100% जो gametes बना रही है वो 22 प्लस वाई है। तो जब भी मेल के sperm और फीमेल के ओवम का फ्यूजन होता है, FERTILIZATION होता है, स्पेशली न्यूक्लियर फ्यूजन होता है, तो जो सेल बनती है, फर्टिलाइज्ड ओवम जो बनता है, उसको हम zygote कहते हैं। और हमेशा याद रखिए zygote सिनकैरियन होता है। What is the meaning of synkaryon? तो उससे पहले मैं आपको बता दूं कि हमेशा हमें एक सेट ऑफ क्रोमोसोम जो है वो पैटर्नल यानी पेरेंट से मिल, पापा से मिलता है यानी फादर से, और एक सेट ऑफ क्रोमोसोम मैटरनल मतलब हमें मदर से मिलता है। This is called amphimixis. तो हमेशा याद रखिए हमारे पास जो क्रोमोसोम्स के पेयर अरेंज होते हैं आफ्टर the FERTILIZATION, वो हमेशा उसमें single set of chromosome we obtain from the mother and single set of chromosome we obtain from the father. That condition of mixing of chromosome is called amphimixis, ठीक है ना। एंड सिनकैरियन का मतलब क्या होगा तो आपको बता दूं, क्योंकि zygote जो बना है वो सिनकैरियन कहा जाएगा, क्योंकि आप जानते हैं कि एक हाइब्रिड सेल को हम सिनकैरियन कहते हैं, जिसमें क्रोमोसोम्स जो होते हैं वो दो डिफरेंट सोर्स से ऑब्टेन करती है सेल, पेरेंट से यानी कि फादर से और मदर से। तो इस तरीके से एक सेट हमें क्रोमोसोम का कहां से मिलेगा, from the mother like this, और एक सेट हमें जो क्रोमोसोम का मिलेगा वो फ्रॉम द फादर। तो जो zygote बनेगा उसमें जो पेयर ऑफ क्रोमोसोम होंगे उसमें हर एक पेयर में से एक क्रोमोसोम मदर और एक क्रोमोसोम फादर का होगा। That condition of mixing of chromosome is amphimixis and the cell, hybrid cell is called synkaryon. जिसको आप zygote कह रहे हैं उसको हम सिनकैरियन कंडीशन भी कह सकते हैं। अब अगर मेल के गाइनोस्पर्म ने फर्टिलाइज किया है तो लड़का होगा या लड़की होगी, तो आपका आंसर होगा गाइनोस्पर्म के पास एक्स क्रोमोसोम है इसलिए लड़की होगी, यानी कि 44 प्लस यानी 22 पेयर और एक्स एक्स कंडीशन आ जाएगी प्रोजेनी में। लेकिन अगर किसी sperm जिसने फर्टिलाइज किया है वो एंड्रोस्पर्म है यानी उसमें वाई क्रोमोसोम था, तो फिर फीमेल या मेल क्या पैदा होगा, तो आपका आंसर होगा मेल होगा, क्योंकि कंडीशन आ जाएगी 22 pair autosomes plus X Y. तो प्रोजेनीज का सेक्स मेल होगा या फीमेल होगा ये पूरी तरह से डिपेंड करता है मेल के ऊपर, क्योंकि मेल जो है वो हेट्रोगैमेटिक होते हैं। सेक्स डिटर्मिनेशन में आप देखेंगे कई ऐसे एनिमल्स भी हैं जिसमें कि हेट्रोगैमेटिक फीमेल होती है, आप बर्ड्स वगैरह में देख सकते हैं, फाउल में देख सकते हैं जिसमें हेट्रोगैमेटिक जो है वो फीमेल होती है। लेकिन ह्यूमन की अगर हम बात करें तो हेट्रोगैमेटिक मेल होते हैं, एंड प्रोजेनी का मेल या फीमेल होना किस पर डिपेंड करता है, मेल पर, ना कि फीमेल पर। तो I hope कि यहाँ तक का कंसेप्ट जो है वो आपको प्रॉपर समझ में आ चुका होगा, ठीक है ना। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर ये वीडियो आपको काफ़ी इन्फॉर्मेटिव लगा, आपको लगता है कि इससे आपके कई, अ, बड़े डाउट्स क्लियर हो चुके हैं, तो आप इसको लाइक ज़रूर करिए और आगे मेरे लेक्चर्स देखना मत भूलिए। Thank you very much.